नमस्कार दोस्तों तो आज मैं आप लोगों को मैं बताने जा रहा हूं कि यदि आप CMC Valor में आप किसी भी पैसेंट को इलाज कराने के लिए आते हैं तो सबसे पहली दिक्कत होता है कि वहां पर रूम लेना होता है क्योंकि इलाज एक दो दिनों में वहां पर पॉसिबल नह दिखा रहा हूं रूम में इन्वर्टर का सुविधा हम लोग को मिला था जिसमें अगर 24-hour बिजली की सेवा हम लोग को दिया जा रहा था और रूम हमें ground floor में नहीं मिला तो first floor में मिला था तो first floor में दिखाने जा रहा हूं तो आप जैसा रूम अगर चाहेंगे आपके बजट के उपर निर्वर करता है अधिया आपके पास अधिक बजट है तो आप VIP रूम भी ले सकते हैं और यहां पर रूम का जो किराया है वो पर डे के अनुसार से किराया लगता है यह नहीं किया हम एक मेहना का किरायर पर एस रूम में जैसे सुविधाई के ही है कि दो रूम था यहां पर और यह रूम के बाहर करना जा रहा है एक वहां पर वेसिन दिया गया है और एक रूम के ऊपर मतलब एक वास रूम दिया जाएगा जैसे दो रूम था तो दो वास रूम एक वास रूम यह है जिसमें इंडियन पें लगा है यह इंडियन वाला पें वाला है और दूसरा है उसके बातरूम मिलता है ठीक है और यह बेसिन में ने बताया बेसिन की सुझधा उपलब्द है बाकि खाना बनाने का भी बरतन वहां पे उपलब्द रहता है अधिक हाइफाइब बरतन आपको नहीं दिया यह बेड रूम है ठीक है टूट बेड का जैसे मैंने रूम लिया थोड़ा खाना में बना रहा था हो उसका भी द्रिस में आप लोगों को दिखा रहा हूं तो यह दवाइत वाइस पूरा विखड़ा है घर के जैसे आप चाहेंगे कि घर में जिस तरह हम लोगों को सुईधा हो उस तरह तो नहीं है हैंगर का एक सुईधा रहता है जहां पर अपने कपड़े को हैंग कर सकते हैं ठीक है और यह देखे थोड़ा बाहर यह दूसरे वासरूम दिखा रहा हूं बरतन बिखड़ा पड़ा है उसको धूलना होगा और यह देखे फ्रेंज है जैसे वह तो यह 360 रुपे करके पर डे करके लगता था यह जस्ट ही CMC के और्ड केमपस है उससे 500 मिटर के दूर पे कमरा में ने लिया था लेकिन हमको इलाज यहां से 20 किलमेटर जाना पड़ता था तो बाए बस से उन लोग जाते थे यह रूम का छोटा सा नजारा कैसा लगा आप लोग कमेंट करके जोड़ी बताइएगा जन्ने वागता